कानपुर में आठ पुलिसकर्मियों की जान लेने वाले विकास दुबे और उसके गुर्गे की तलाश तेज हो गई है। पुलिस ने बुधवार सुबह विकास दुबे के दाहिने हाथ माने जाने वाले अमर दुबे को मार गिराया। हमीरपुर के मौदाहा में पुलिस और अमर दुबे के बीच एनकाउंटर हुआ, जिसमें पुलिस ने अमर दुबे को ढेर कर दिया। कानपुर में पुलिस वालों की हत्या के मामले में मुख्य आरोपी विकास दुबे के गुर्गे और अमर दुबे सबसे करीबी था। इस हत्याकांड के वांछित अभियुक्तों के वायरल पोस्टर में अमर दुबे का नाम पहले नंबर पर था। एसटीएफ और हमीरपुर पुलिस ने बुधवार सुबह उसका एनकाउंटर कर दिया। उधर विकास दुबे की तलाश तेज हो गई है। विकास दुबे के फरीदाबाद के एक गेस्ट हाउस में होने की खबर आई, लेकिन पुलिस को वहां भी निराशा हाथ लगी। सूत्र बताते हैं कि यूपी पुलिस की नाकामी से सूबे के सीएम योगी आदित्यनाथ बेहद नाराज हैं। इसी बीच कानपुर के चौबेपुर थाने के सभी अड़सठ पुलिस वालों को लाइन हाजिर किया गया है। दिल्ली से सटे फरीदाबाद के एक गेस्ट हाउस में विकास दुबे के छिपे होने की खबर मिली थी। इसके बाद पुलिस इस गेस्ट हाउस तक पहुंची। चश्मदीदों के मुताबिक करीब 30 से 35 की तादाद में पुलिसकर्मियों ने अचानक इस गेस्ट हाउस में धावा बोला। वे सब के सब सादी वर्दी में थे। कुछ देर गेस्ट हाउस में तलाशी के बाद पुलिस वाले निकल गए, लेकिन चश्मदीदों की माने तो गेस्ट हाउस से फायरिंग की आवाजें भी सुनाई दी। खबर है कि पुलिस ने यहां विकास दुबे के एक साथी को हथियारों के साथ पकड़ा है। इसके साथ ही पुलिस को सीसीटीवी फुटेज मिला है, जिसमें दिख रहे शख्स के विकास दुबे होने का दावा किया जा रहा है। दोस्तों, ऐसी ही लेटेस्ट न्यूज़ के लिए हमारे चैनल द नॉलेज बुक को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।